हेलो गाइस तुम्हें आप लोगों को बटर स्कोच केक बेबी कल्स और बेबी बॉय का केक बना के दिखाने जा रहा हूं तो वीडियों बने रहे यह लाज तक देखिए वाइट क्रीम में बटर स्कोच नस्च और बटर स्कोच डालके मिक्स किया और उसका लेयर लगा के केक को तयार किया तो पर स्थोड़ा सा स्वीट्मेट मार लिए ताकि केक में शुपनेस रहे और इसके बाद थोड़ी सी वाइट क्रीम से पतली लेयर में आइसिंग करना है तक केक थोड़ा स्टेट हो जाए और आइसिंग करने में जढ़ा प्रोब्लम ना हो तो आप देख सक वो हम पने रही है लाश तक देखिए बहुत इच्छा के बनने वाला है तो देख सकते हैं कि पिंग कलर की क्रीम रेडी हो चुकी है इसको पाइपिंग बेग में इसलिए ले रहे हैं कि उसमें क्रीम लगाने में प्रवल्म नहों आसानी से क्रीम लग जाए तो अब देख सकते हैं उसको थोड़ा सकट किया और पाइपिंग से इस तरह से किरिम लगाए के ऊपर इसके बाद फिर ब्लू भी इसी तरह से लगाना है इसके बाद फिर नाइप से आइसिंग करनी है थोड़ा थोड़ा करके ताकि कलर एक दूसरे मिक्स नहों फिनिश तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा फिनिश और इस्टेड आइसिंग हुआ है आगे भी वीडियो में बने रही है कितना अच्छा और सुंदर के बनने वाला है आपको एक केजी के बेस पर उतार के रखना है इसके बाद हमको दो कलर में उसके उपर से नोजल भी मारना ह है तो आप वीडियो में बने रही है देखिए मैं कैसे नोजल कर रहा हूं है और साइड मी भी वर्डर मारना है इसके बाद बोडर मारके रेडिय से उपर रोच के फ्लावर रखने हैं पिंग कलर में पिंग कलर की और बलू कलर में पिंग कलर की पिस तीन फ्लावर zarхने है इसके बाद देख सकते हैं flower बनके तयार हुआ रख दिया इसके बाद इस पर हमको baby girl's एक side लिखना है और baby boy एक side लिखना है तो आप लोग देख सकते हैं cake बनके तयार हो गया है वीडियो पसंद आया तो subscribe